इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Voxidap 50 Tablet एक प्रकार का Antidepressant है जो Selective Serotonin Reapotech Inhibitor यानि की SSRI समूग की दवाओं से संबंधित होता है. यह अवसाद का इलाज करने के लिए निर्धारित है, जहां यह आपको बहतर महसूस कराने में मदद करता है. इस दवा का उप्योग जुनूनी बाधिकारी विकार वाले लोगों के इलाज के लिए भी किया जाता है. Voxidap 50 Tablet का उप्योग खाने के साथ या बिना करें. खुराक और आपको कितनी बार इसकी आवश्यक्ता है यह आपके डॉक्टर द्वारा तै किया जाएगा ताकि आपको अपने लक्षनों को नियंतरित करने के लिए सही मात्रा मिल सके. आपका डॉक्टर आपको कम खुराक पर शुरू कर सकता है और इसे धीरे धीरे बढ़ा सकता है. अपने डॉक्टर से बात किये बिना खुराक में बदलाव न करें या इसे लेना बंद न करें, भले ही आप ठीक महसूस करें. ऐसा करने से आपकी स्थिती और खराब हो सकती है या आप वापसी के अप्रिय लक्षनों, यानि की चिंता, बेचैनी, धरकन, चक्कर आना, नींद में गरबड़ी, आधी से पीडित हो सकते हैं. अधिक से अधिक लाब पाने के लिए इस दवा को नियमित रूप से प्रति दिन एक ही समय पर लें. आपको बहतर महसूस करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं. यदि आपको चार सप्ताह के बाद भी कोई सुधार नहीं दिखाई देता है तो अपने डॉक्टर को बताएं. बताया गया है कि वोकसी डप 50 टेबलेट के पुराने एंटी डिपेंटेंटेंस से कम दुश प्रभाव होते हैं. इस दवा के कुछ सामानने साइड इफेक्ट्स में मतली, उल्टी, ठकान, मूह सूखना, पसीना बर जाना, कपकपी, अनिद्रा, यानि की नींद में कठिनाई, यौन इच्छा में कमी, स्खलन में देरी और इरेक्टाइल डिसफंक्शन शामिल हैं. कुछ लोगों को इस दवा को लेने के बाद नींद आने का अनुभव हो सकता है. अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आपका मूड अचानक खराब हो जाता है या खुद को नुकसान पहुँचाने के बारे में कोई विचार आता है. इस दवा को लेने से पहले आपको अपन प्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं। विशेश रूप से अन्य एंटी डिपेंटेंस और दवाएं जिन्हें MAO इन्हीबिटर कहा जाता है। कृप्या अपने चिकित्सक को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए आप ले रही हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।